मुरमुरे को उबलते हुए पानी में डालकर देखिए, आपके बहुत सारे पैसे बचेंगे। तो फ्रेंड्स, आपके कैसे पैसे बचेंगे वो आप लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा, तभी आपको पता चलेगा कि आपके कैसे पैसे खर्च होने से बचेंगे। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। यहाँ हमने ले लिया है मुरमुरा। तो ये मैंने वन एंड हाफ कप मुरमुरा लिया है। हमारे इधर इसको मुरमुरा बोला जाता है, आपके उधर क्या बोला जाता है कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। बहुत सी जगह इसको चिरवा भी बोला जाता है। तो ये देखिए मैंने वन एंड हाफ कप ये मुरमुरे ले लिए हैं और यहाँ हमने पानी रख दिया है गर्म होने। देख सकते हो खूब अच्छे से बॉईल आ रहा है। अब हम इसमें ये जो मुरमुरे हैं इनको हम डाल देंगे। तो ये देखिए ये मुरमुरे इसमें डाल दिए। डाला क्यों है? जिससे कि ये सॉफ्ट हो जाएं। अब आप सोच रहे होंगे कि इसको ठंडे पानी में भी तो भिगो सकते थे। हाँ, भिगो सकते थे, लेकिन क्या है ना, ठंडे पानी में ये जल्दी से सॉफ्ट नहीं हो पाते, क्योंकि वैसे भी सर्दियों का मौसम है। तो ये देखिए मैंने कुछ सेकंड के लिए इसमें बॉईल होने दिया और अब हम इनको निकाल लेंगे। फ्लेम है वो हमें ऑफ कर देनी है। तो देख सकते हो मैंने इसका पानी है वो निकाल लिया है, लेकिन अभी क्या है ना, इसमें जो मुरमुरे हैं ना, इसमें अंदर पानी भर गया होगा। तो इसलिए हमें क्या करना है, पहले तो इसमें थोड़ा सा ठंडा पानी डालना है, जिससे कि इनकी जो cooking है वो यहीं पर रुक जाए। अब हम क्या करेंगे, एक स्पून लेंगे और उसकी सहायता से हल्का सा हमें इसको प्रेस करना है, जिससे कि इसका एक्स्ट्रा पानी है वो निकल जाए। और देख सकते हो कितने सॉफ्ट हो गए हैं, चम्मच से ही ये आराम से दब रहे हैं। अब हमें क्या करना है, इनको डालना है एक मिक्सिंग जार में। तो ये देखिए मैंने इसमें डाल दिए हैं। अब हम यहाँ लेंगे तीन से चार लहसुन की कलियाँ। अगर आपको पसंद है तो डालिएगा, नहीं तो आप स्किप भी कर सकते हो, लेकिन डाल के ज़रूर देखिएगा अगर पसंद है तो। एक हरी मिर्ची डाल दी मैंने और यहाँ मैंने हाफ कटोरी ले ली है सूजी, बारीक मोटी जो भी अवेलेबल हो वो आप ले सकते हो। और इसमें मैंने एक कटोरी भरकर डाल दी है दही। तो अब हमें इसमें डालना है वन टेबल स्पून बेसन। अगर आप बेसन डालना नहीं चाहते हो या फिर अवेलेबल नहीं है तो आप इसकी जगह पर जो गेहूं का आटा होता है ना, वो भी डाल सकते हो। तो अब ये देखिए मैं इन सारी चीज़ों को अच्छे से पीस कर ले आती हूँ। इसमें पानी वगैरह वैसे कुछ नहीं डालना है, लेकिन अगर आपको थोड़ी बहुत ज़रूरत हो तो आप इसमें थोड़े बहुत दही और ऐड कर सकते हो। और इसका हमें एकदम फाइन पेस्ट बना के ले आना है। तो देख सकते हो मैं इसको पीस कर ले आई हूँ। अब हमें इसको एक बर्तन में निकाल लेंगे। तो ये देखिए बहुत ही इंस्टेंट बनने वाली recipe है फ्रेंड्स, और आप सभी को बेहद पसंद भी आएगी। अब मैंने इसमें थोड़ा सा पानी डाल दिया और जो जार था ना उसमें थोड़ा बहुत लगा हुआ था वो उसमें डालकर इसमें डाल दिया है। अच्छे से मिला लेंगे।
तो ये देखिए, आपको कंसिस्टेंसी एक बार दिखा देती हूँ, इस तरह की होनी चाहिए, क्योंकि वैसे भी सूजी है ना तो थोड़ी देर में फूलेगी ये। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक और यहाँ मैं ले रही हूँ बेकिंग सोडा, तो वन फोर टी स्पून मैं इसमें बेकिंग सोडा डाल दूँगी। अच्छे से फेंट लेंगे, कम से कम आपको एक से दो मिनट इसको फेंटना है। तो ये देखिए अच्छे से फेंट लेंगे इसको और अब ये फेंट लिया है हमने। अब हमें इसको थोड़ा सा रेस्ट करने देना है, तब तक हम इसके लिए चटनी बना लेते हैं। तो यहाँ मैंने एक कढ़ाई ले ली, एक बड़ा चम्मच मैंने इसमें ऑयल डाल दिया। मैंने यहाँ मस्टर्ड ऑयल लिया है, आप कोई भी cooking ऑयल ले सकते हो। एक प्याज डाल दी लंबाई में कट करके, तीन से चार लहसुन की कलियाँ और अब हम इसमें डाल देंगे हाफ टी स्पून जीरा। थोड़ी देर भुनने देंगे, भुन चुका है। अब हम इसमें डाल देंगे दो टमाटर। तो अब हमें इनको टमाटर के साथ भी अच्छे से भून लेना है। फ्लेम है वो हमें इसकी मीडियम कर देनी है। अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा नमक और ये मैं ले रही हूँ इसमें थोड़ी सी चीनी, ज़्यादा नहीं डालनी है, बस थोड़ी सी डालनी है, हल्की सी मिठास सी आनी चाहिए। और जो टमाटर है ना फ्रेंड्स, वो आपके देसी टमाटर होने चाहिए, खट्टे वाले। अब हमें इनको पकाना है। पकाना कब तक है? जब तक कि टमाटर सॉफ्ट ना हो जाए। तो देख सकते हो टमाटर हैं वो सॉफ्ट हो चुके हैं, फ्लेम ऑफ कर देंगे और अब हमें इसको ठंडा कर लेना है। तो ये देखिए ठंडा हो चुका है और मैंने इसको मिक्सिंग जार में डाल दिया है। एक मैंने हरी मिर्च डाल दी है, मैं इसमें रेड चिल्ली यूज नहीं कर रही हूँ और मैंने इसमें डाल दिया थोड़ा सा हरा धनिया। बस अब हमें इसको पीस कर ले आना है। वैसे इसमें पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, लेकिन अगर आपको थोड़ा बहुत पतली चाहिए तो आप इसमें थोड़ा बहुत पानी ऐड कर सकते हो। देख सकते हो हमारी चटनी बनकर हो गई है तैयार, एकदम खट्टी मीठी, बहुत ही टेस्टी लगेगी। चलिए अब हमने ये बैटर देख लेते हैं। तो ये देखिए ये बैटर है, ये भी हमारा फूल चुका है। अब हम यहाँ ले लेंगे एक तवा। मैंने यहाँ नॉन स्टिकी तवा लिया है जो डोसा बनाते हैं, आप कोई भी तवा ले सकते हो जो भी आपके पास अवेलेबल हो। अब हमें इसमें लगा देना है थोड़ा सा ऑयल। तो ये देखिए मैं इसके ऊपर अच्छे से ग्रीस कर लूँगी। अब हमें इसको गर्म होने देना है। तो ये देखिए गर्म हो चुका है तवा और अब हम इस पर डाल देंगे वो बैटर। तो आप जितना पतला या फिर मोटा जैसा बनाना चाहते हो ना, उसी हिसाब से आपको इसको फैलाना है। तो ये देखिए इस तरह से स्पून की सहायता से आराम से फैला सकते हो, बड़ी चम्मच से भी फैला सकते हो या फिर इस तरह से छोटी से भी इजीली फैल जाएगा। तो ये हमने ये बना दिया है डोसा, लेकिन मैं इसका अलग ही लुक दूंगी। अभी वीडियो को आगे तक ज़रूर देखिएगा।
तो ये देखिए इस तरह से अब हम इसके ऊपर डाल देंगे यहाँ कैप्सिकम। जो भी वेजिटेबल्स आपको पसंद हों वो इसमें आप डाल सकते हो। फ्लेम है वो हमें मीडियम कर देनी है। अब मैंने यहाँ ऑनियन डाल दी और ये मैंने टमाटर डाल दिए हैं। अगर आपको चीज़ वाला पसंद है तो आप इसमें चीज़ भी ऐड कर सकते हो। अब यहाँ हम थोड़ा सा नमक छिड़क देंगे इसके ऊपर और थोड़ा सा यहाँ मैं चाट मसाला डाल दूँगी। इस तरह से फ्रेंड्स आप बना के दोगे ना, बच्चों को बहुत पसंद आने वाली है। तो ये देखिए अब ये नीचे से पक चुका है। अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा घी डाल देती हूँ, जिससे कि थोड़ा नीचे से और भी अच्छा सा Crispy सा बन जाए और थोड़ा सा कलर आ जाए। ये देखिए इजीली ये हट जाता है, देख सकते हो, लेकिन अभी इसमें थोड़ी सी कमी है, मैं इसको अभी और पकाऊंगी। तो ये देखिए ये हमारा पक्कर हो गया है तैयार। अब हमें इस तरह से फोल्ड करना है और इसको निकाल लेना है। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही इजी recipe, बहुत ही ज़बरदस्त बनेगी और इसको आप बच्चों के लंच बॉक्स में भी रख सकते हो। तो फ्रेंड्स अगर हमारा वीडियो आप फर्स्ट टाइम देख रहे हो तो प्लीज़ चैनल को Subscribe ज़रूर कीजिएगा और recipe पसंद आए तो लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिए जिससे कि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे। अब यहाँ ये देखिए मैंने आपको हाथ से फैला के भी दिखाया है। तो मैंने ये हाथ से फैला दिया और इसको मैं थोड़ा सा पतला बना रही हूँ, तो मैंने पूरे तवे पर इसको फैला दिया है। आप इसमें फ्रेंड्स पनीर भी ऐड कर सकते हो। तो जो वेजिटेबल्स आपके बच्चों को पसंद हो ना, वो आप ऐड कर सकते हो। तो ये तो ये देखिए अब मैं इसके ऊपर थोड़ा सा, आप जो अगर घी डालना चाहते हो तो घी लगा सकते हो, बटर लगाना चाहते हो तो बटर लगा सकते हो। तो ये देखिए मैंने इसके ऊपर थोड़ा सा ऑयल डाल दिया है। अब हम उसी तरह से थोड़ा सा नमक डाल देंगे। और अगर फ्रेंड्स आपके बच्चों को मैगी वाला फ्लेवर पसंद है ना, तो आप इसमें मैगी का आ, मसाला भी डाल सकते हो, उससे इसका स्वाद और भी बढ़ जाएगा। अब ये देखिए मैं इसका थोड़ा सा चीला वाला लुक दे रही हूँ, तो इस पर मैंने यहाँ सॉस डाल दिया और देख सकते हो कितनी बढ़िया हमारी ये recipe बनकर तैयार हुई है। तो फ्रेंड्स इसी तरह से आप भी बनाइएगा और अपने बच्चों को ज़रूर खिलाइएगा। हेल्दी भी है और टेस्ट तो इसका इतना लाजवाब है कि आप बार-बार यही बनाना पसंद करोगे। इंस्टेंट बनने वाली recipe है, झटपट बनने वाली है, कोई भी ज़्यादा तामझाम भी नहीं है। तो फ्रेंड्स आप भी बनाइएगा और हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपको हमारी recipe कैसी लगी। अगर आपको सॉफ्ट पसंद है तो आप इसको सॉफ्ट भी बना सकते हो। तो देख सकते हो मैंने इसमें एक सॉफ्ट भी बनाया है और एक थोड़ा सा Crispy क्रंची भी बनाया है।
तो जिस तरीके का आपको पसंद हो उस तरीके से आप इसको बना सकते हो। तो फ्रेंड्स, अगर हमारी recipe आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक में बिल्कुल भी कंजूसी ना कीजिएगा, क्योंकि आपके लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है। और कोई भी डाउट हो आप कमेंट करके पूछ सकते हो। तो फ्रेंड्स, हमने जो ये डोसा बनाया ये तो है ही टेस्टी, साथ में चटनी भी बहुत ही टेस्टी है। और इस चटनी से आप राइस भी खा सकते हो या फिर आपने पकौड़े सकौड़े बनाए ना वो भी खा सकते हो, समोसा भी खा सकते हो। बहुत ही टेस्टी बनती है, तो ट्राई ज़रूर कीजिएगा।